प्रिय बच्चों, एक बार पुनः आप लोगों का स्वागत है SUBHAGI DEVI माध्यमिक विद्यालय एवं इंटरमीडिएट कॉलेज इलाहाबाद में के ऑनलाइन क्लासेस में। मैं A N Verma, SUBHAGI DEVI intermediate college Allahabad से। आज मैं आप लोगों को कक्षा छः विषय सामाजिक विज्ञान पाठ पाँच नए धार्मिक विचार, ये इतिहास का एक अध्याय है प्यारे बच्चों। नए धार्मिक विचार, न्यू आइडियाज इन रिलीजन कहा गया है। जैन धर्म के बारे में सबसे पहले बताया गया इसमें हिंदू एवं बौद्ध धर्म के साथ जैन धर्म भारत के तीन प्राचीनतम धर्मों में से एक है। प्यारे बच्चों, आप लोग जानते होंगे या नहीं तो आप लोग जान जाए, हिंदू एवं बौद्ध धर्मों के साथ जैन धर्म भारत के तीन प्राचीनतम धर्मों में से एक है जो आज भी प्रचलित है। मूलतः जैन धर्म अहिंसा पर आधारित आध्यात्मिक मार्ग पर चलने की शिक्षा देता है। यानी जैन धर्म में हम, जैन धर्म से हम सीखेंगे अहिंसा पर आधारित आध्यात्मिक मार्ग पर चलने की शिक्षा देता है। जैन धर्म इतिहास में एक ऐसी सांस्कृतिक प्रणाली के रूप में उभरा जिसने भारतीय सभ्यता को दर्शन, तर्क, कला, स्थापत्य, गणित, ज्योतिष, साहित्य आदि क्षेत्रों में बहुमूल्य योगदान दिया। जैन धर्म में अनेक तत्व हिंदुत्व तथा बौद्ध दर्शन से मिलते जुलते हैं, क्योंकि सभी की पृष्ठभूमि समान है, यानी सबकी पृष्ठभूमि समान है। फिर भी जैन दर्शन का निजी मौलिक अस्तित्व है। यह हिंदू धर्म का कोई प्रकार नहीं है। सबसे बड़ा बात तो यही है कि यह हिंदू धर्म का कोई प्रकार नहीं है। कौन सा? जैन धर्म। जैन धर्म का इतिहास यहाँ पे बता रहा है। देखिए बच्चों, जैन धर्म ईसा पूर्व सातवीं पांचवीं शताब्दी के दौरान उत्तरी भारत के गंगा बेसिन में ऐसे समय में विकसित हुआ जब तीव्र धार्मिक प्रतिक्रिया जारी थी। यानी कि कहा गया ईसा पूर्व सातवीं पांचवीं शताब्दी के दौरान बहुत तीव्र धार्मिक प्रक्रिया जारी थी। जैन परंपरा के अनुसार जैन धर्मों के संस्थापक तीर्थकर आदित्यनाथ थे। प्रथम 22 तीर्थकरों के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त नहीं है। यानी कि इसमें कहा गया है कि प्रथम 22 तीर्थकरों के बारे में अधिक किसी को जानकारी प्राप्त नहीं है। तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ और चौबीसवें तीर्थकर वर्धमान महावीर थे। ये दिया गया है कि कौन सा, बाईसवें का पता नहीं, लेकिन तेईसवें तीर्थकर कौन थे? पार्श्वनाथ और चौबीसवें तीर्थकर वर्धमान महावीर थे। वर्धमान महावीर का जन्म, उनके जन्म के बारे में बताया गया है। वैशाली के निकट कुंडग्राम में लगभग 540 ईस्वी पूर्व में हुआ था। यानी वर्धमान महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? वैशाली के निकट कुंडग्राम में लगभग कब से हुआ था? 540 ईसा पूर्व में हुआ था। उनके पिता सिद्धार्थ क्षत्रिय कुल के थे। बचपन में ही वर्धमान चिंतनशील प्रवृत्ति के थे, यानी जब वो छोटे थे तभी से वो चिंतनशील प्रवृत्ति के, हर समय चिंता में व्यस्त थे। उनका लालन पालन राजसी वैभव के साथ हुआ था, किंतु 29 वर्ष की आयु में उन्होंने गृह त्याग दिया, यानी 29 वर्ष की आयु में उन्होंने अपना घर छोड़ दिया, त्याग दिया। अगले 12 वर्षों तक वे ध्यानमग्न रहे, यानी 12 वर्षों तक वह ध्यानमग्न रहे, यानी ध्यान को लगाए रखा। कठिन तपस्या से उनका शरीर दुर्बल हो गया, यानी कि कमजोर हो गया। केवल उन्हें केवल पूर्ण ज्ञान की प्राप्ति हुई और वे जिन कहलाए। अब आपसे पूछा जाए कि जिन की किसको कहा जाता है, तो आप बता सकते हैं वर्धमान महावीर को जिन कहलाया, कहा, कहा जाता है। उन्होंने, उन्हें महावीर भी कहा जाने लगा और वहीं से उनका नाम महावीर पड़ गया। अपना शेष जीवन उन्होंने स्थान स्थान पर जैन धर्म का प्रचार करने में लगाया, यानी कि महावीर ने एक जगह से दूसरे जगह जा जा के जैन धर्म का प्रचार किया। जैन धर्म पश्चिमी भारत यानी कि राजस्थान, गुजरात एवं मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र में में अधिक लोकप्रिय हुआ। यानी कि जैन धर्म पश्चिमी भारत यानी राजस्थान, गुजरात एवं मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र में अधिक लोकप्रिय हुआ। दक्कन तथा दक्षिण भारत यानी कर्नाटक, तमिलनाडु में भी कुछ राजाओं गंग, होयसल तथा राष्ट्रकूट ने जैन धर्मों को संरक्षण दिया। यानी कि कुछ राज्य हैं जो दक्षिण क्षेत्र में हैं। किसी से कोई प्रमुख शिक्षाएँ, सॉरी, प्रमुख शिक्षाएँ दिया हुआ है। जैन धर्म की पाँच शिक्षाएँ प्रमुख हैं। कौन कौन से हैं? पहला, सत्य बोलो, दूसरा, संपत्ति का संग्रह मत करो, यानी कि धन इकट्ठा मत करो। तीसरा, किसी जीव की हिंसा मत करो, यानी किसी भी जीव जंतु को मत मारें। चौथा है, किसी से कोई वस्तु दान में मत लो, यानी कि किसी से कोई वस्तु दान में मत लें। पांचवा है, पवित्र जीवन व्यतीत करो, यानी कि आपका जीवन पवित्र हो, ऐसा व्यतीत करिए। पहला दिया हुआ है अहिंसा। देखिए अहिंसा में क्या कहा है जैन धर्म ने। जैन धर्म की सबसे बड़ी शिक्षा है महावीर किसी भी प्रकार की जीव हिंसा के विरुद्ध थे, यानी कि महावीर जो थे किसी भी प्रकार की जीव हिंसा के विरुद्ध थे, चाहे वे कीड़े मकोड़े हों या सूक्ष्म जीव, चाहे वो कीड़े मकोड़े हों या छोटे छोटे जीव जो भी हों। जैन धर्म ईश्वर, वेदों, यज्ञों, बलि प्रथाओं आदि में विश्वास नहीं करता है, यानी जैन धर्म इन सब चीज़ों में विश्वास नहीं करता है। इस धर्म के अनुसार मानव जीवन कष्टों से भरा है। इस धर्म में मानव जीवन का जीना कैसा है? कष्ट है, कष्टों से भरा हुआ है। मनुष्य अनेक सांसारिक इच्छाओं में लिप्त है, यानी कि मनुष्य की अनेक सांसारिक इच्छाएँ जो होती हैं वो सब लुप्त हैं। वह अपने कर्मों के अनुसार ही फल प्राप्त करता है, यानी जैसा वो कर्म करता है वैसा फल प्राप्त होता है। अतः उसे निर्वाण या मोक्ष प्राप्त करने का प्रयत्न करना चाहिए। इसके लिए उसे त्रिरत्न का पालन करना चाहिए, जिसमें उचित विश्वास, उचित ज्ञान तथा उचित आचरण सम्मिलित हो। ऐसा विश्वास उन्हें उसका पालन करना चाहिए। महावीर की मृत्यु के लगभग 200 वर्ष बाद जैन धर्म दो संप्रदायों में बट गया। यानी जब महावीर की मृत्यु हो गई उसके बाद जैन धर्म क्या हो गया? दो संप्रदायों में बट गया। पहला दिगंबर तथा दूसरा है श्वेतांबर, यानी पहला दिगंबर और दूसरा श्वेतांबर। दिगंबर संप्रदाय के अनुयायी रूढ़िवादी हैं जो स्वयं को कष्ट देने में विश्वास करते हैं तथा नग्न रहते हैं, वो नंगे रहते हैं। श्वेतांबर भद्रबाहु के अनुयायी हैं जो श्वेत वस्त्र धारण करते हैं। उनका वस्त्र धारण क्या करना? श्वेत यानी सफ़ेद वस्त्र का धारण करते हैं। प्राचीन काल में अनेक राजाओं ने जैन धर्म अंगीरा किया। मौर्य सम्राट चंद्रगुप्त उनमें से एक थे, यानी कि मौर्य सम्राट चंद्रगुप्त ने क्या किया? धर्म अंगीरा किया। कुछ राजाओं ने जैन मंदिर भी बनवाए। राजस्थान के माउंट आबू के दिलवाड़ा में के मंदिर का तथा गुजरात के पालिताना और शत्रुंजय के जैन मंदिर प्रसिद्ध हैं। श्रवण बेलगाला यानी ये कर्नाटक में है। माउंट आबू तथा केसरिया जी यानी कि राजस्थान में है ये, तथा अंतरिक्ष पार्श्वनाथ अकोला यानी महाराष्ट्र में है। जैन धर्म के प्रमुख तीर्थक हैं। देखिए ये महावीर, भगवान महावीर की मूर्ति है, इसे आप देख रहे हैं। और उसी प्रकार है उदयगिरी, खंडगिरी जो उड़ीसा में है, राजगीर जो बिहार में है, ऐहोल कर्नाटक में है, एलोरा महाराष्ट्र तथा सित्तवनवासल तमिलनाडु में स्थित हैं। अब यहाँ पे आया दूसरा बौद्ध धर्म। पहला जो हमने आप लोगों को पढ़ाया जैन धर्म था, ये बौद्ध धर्म। बौद्ध धर्म एक दर्शन है जो गौतम बुद्ध की शिक्षाओं से विकसित हुआ। किसके? गौतम बुद्ध की शिक्षाओं से विकसित हुआ। बौद्ध कोई नाम नहीं, वरन दर्शन है। यानी बुद्ध कोई नाम नहीं है, बुद्ध कोई नाम नहीं है, क्या है? केवल एक वरन दर्शन है जिसने पूर्व दुनिया के आध्यात्मिक, सांस्कृतिक एवं सामाजिक जीवन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई तथा बीसवीं शताब्दी में पश्चिम में भी अपना परचम लहराया। बौद्ध धर्म का इतिहास यहाँ बताया हुआ है। देखिए अगला है बौद्ध धर्म का इतिहास। बौद्ध धर्म पूर्वी भारत में ईसा पूर्व छठी शताब्दी से चौथी शताब्दी के मध्य विकसित हुआ, जो महान सामाजिक परिवर्तन तथा अत्यधिक धार्मिक क्रियाशीलता का काल था। उस समय बहुत धार्मिक क्रियाशीलता का काल था। अधिकांश पाश्चात्य एवं भारतीय विद्वानों के अनुसार भगवान बुद्ध का जीवन काल पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व से आठ सौ तिरासी ईसा तक रहा। यह एक वह समय था जब लोग ब्राह्मणों द्वारा किए जाने वाले धार्मिक कर्मकांडों से अप्रसन्न थे। यानी उस समय क्या था, ब्राह्मण द्वारा किए जाने वाले धार्मिक कांडों से लोग अप्रसन्न थे, खुश नहीं थे। उत्तर पश्चिमी भारत के कुछ साधु संतों ने वेदों के भी पार जाने का प्रयास किया तथा सांसारिक त्याग तथा आध्यात्मिक आध्यात्मिक ज्ञान का अधिक जोर दिया। यानी आध्यात्मिक ज्ञान पर अधिक जोर दिया उन्होंने, सांस्कारिक त्याग पर भी जोर दिया। किंतु उत्तर पूर्वी भारत जो आर्य संस्कृति से अधिक प्रभावित था, में विविध धार्मिक दृष्टि से यह समय संयम, उथल पुथल तथा प्रयोगों का था। ऐसे ही समय में बुद्ध का जन्म हुआ। इस समय में ही भगवान बुद्ध का जन्म हुआ। अगला है गौतम बुद्ध का जीवन परिचय। देखिए आपको बताएँ गौतम बुद्ध का जीवन परिचय क्या है। गौतम बुद्ध बौद्ध धर्म के संस्थापक थे। आप सभी लोग जानते होंगे कि गौतम बुद्ध ही जो बौद्ध के धर्म के संस्थापक थे। उनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में नेपाल की तराई में कपिलवस्तु के लुम्बिनी वन में हुआ था, जो इस समय नेपाल में है। आप सभी लोग जानते हैं लुम्बिनी जो है नेपाल में हुआ। वह शाक्य राजा के पुत्र थे। वह किसके पुत्र थे? शाक्य राजा के पुत्र थे। उनकी माता का देहांत होने के समय बुद्ध मात्र सात दिन के थे। जब उनकी माता का देहांत हुआ तो बुद्ध भगवान कितने समय के थे? सात दिन के थे केवल। अतः उन्हें गौतमी ने पाला, इसलिए वे गौतम कहलाए। अब देखिए गौतम क्यों कहलाए? उन्हें गौतमी नामक एक स्त्री ने पाला, इसलिए वह गौतम कहलाए। कहा जाता है कि उनके जन्म के समय ज्योतिषों ने भविष्यवाणी की थी कि एक महान अत्याधुनिक नेता बनेगा, यानी एक महान अत्याधुनिक नेता बनेगा वह। उन्हें वैभव तथा विलास में पाला गया। सोलह वर्ष की आयु में सिद्धार्थ का विवाह यशोधरा नामक राजकुमारी से हुआ। कितने वर्ष के? सोलह वर्ष की आयु में ही उनका विवाह हो गया। बचपन से ही सिद्धार्थ बुद्ध का वास्तविक नाम, यानी बुद्ध भगवान का वास्तविक नाम क्या था? सिद्धार्थ था। चिंतनशील प्रकृति के थे, वो भी चिंतनशील ही थे। शीघ्र ही उन्होंने जान लिया कि यह संसार कष्टों से भरा है, और वो भी जल्दी से समझ गए कि यह संसार पूरा कष्टों से भरा है। अतः उन्हें इस कष्टों का निवारण का मार्ग ढूँढने की प्रेरणा हुई कि यह कष्ट क्या है, उसका मार्ग ढूँढने की प्रेरणा उन्होंने किया। तीस वर्ष की आयु में सिद्धार्थ ने गृह त्याग दिया, यानी कि जब उनकी उम्र तीस वर्ष का था तब उन्होंने अपना घर द्वार छोड़ दिया, यानी गृह त्याग दिया। यह घटना महापरित्याग, यानी ऐसी घटना महापरित्याग के रूप में जानी जाती है। ऐसी घटना महापरित्याग के रूप में जानी जाती है। वे मगध की राजधानी राजगृह पहुँचे। उन्होंने गया के निकट उरुवेला के जंगलों में छह वर्षों तक घोर तप किया, यानी कि छह वर्षों तक घोर तपस्या किया। कहाँ पे?
गया के निकट उरुवेला नामक जगह पे। अंततः वह बोध गया के में बरगद के वृक्ष के नीचे समाधि लगाकर बैठ गए। और क्या किए? अंततः में बोध गया जाके और बरगद के पेड़ के नीचे बैठ के समाधि लगा गए। उनचास दिनों के बाद उन्हें बौद्ध यानी कि बोध यानी ज्ञात प्राप्त हुआ कि वे बुद्ध कहलाने लगे और उसी से वह बुद्ध कहलाने लगे। उन्हें तथागत भी कहा जाता था, तथागत भी कहा जाता है। जिस स्थान पर बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था वह अब महाबोधि मंदिर स्थित है, जो बौद्ध लोगों का प्रमुख तीर्थ स्थान है। कौन सा? महाबोधि मंदिर, जो बौद्ध लोगों का प्रमुख तीर्थ स्थान है। ये देखिए प्यारे बच्चों, भगवान गौतम बुद्ध का चित्र दिया हुआ है। चलिए प्यारे बच्चों, आज बस इतना ही। अगले वीडियो में आप लोगों को बौद्ध धर्म की प्रमुख शिक्षाएं जैसे अहिंसा, निर्वाण, कर्म सिद्धांत में विश्वास, ईश्वर का अस्तित्व, बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार एवं पतन के बारे में पढ़ाऊंगा। धन्यवाद।